लो जी गाईज ये हमारी तंदूरी चाय त्यार हो रही है बहुत ही मज़ेदार ओय होई होई ओ बेटे सही है तंदूर में पकी हुई चाय हमारी यह होता है हमारा इंडियन जुकार कैसे फटा-फट उसी कल्ची से कार्ट पीड दिया उससे पीसेज में हो गया वो ताकि खाने में भी दिक्कत ना हो और यह उठाया इसे होई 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 आज हम पहुँच चुके हैं मुझे गाड़ी चलाने नहीं है इस गाड़ी पर यह वाली गाड़ी चला के आ गई हूं मैं यहां पर नोईडा के सिक्ट 33 में जो कि हमारी चटोरी गली है वहां पर फूट टेस्ट करने होगे आई वी थी मैं आज हम यहां पर आपको बहुत सारी चीज़े ट्राइ करेंगे जो मैं यहां पर अभी एक्स्प्रोर करके गई हूं तो वहां पर मुझ की डाल का सैंडविच है सुनने में आया है और कई सब जो दूसरे स्टेट का टेस्ट है वो भी हमें मिलने वाला है मुंबई जब वड़ा पाउ वो भी हम यहां पर टेस्ट करेंगे यहां की तंदूरी चाय टेस्ट करेंगे सो गाइस बहुत सारा हमें कुछ यहाँ पर मिलने वाला है आईए चलते हैं और इसी गाड़ी से हम विजिट करेंगे दीरे दीरे और घूम के आपको यहाँ का टेस्ट बताएंगे हमारा वडापाव रेडी हो चुका है और भया से पूछते हैं कि बहा नाम के आपका निलेश निलेश अपने वडापा में क्या क्या डाल है सर्थ नालील की चट्नी डाली हुए है मुंबै जा टॉन्बै और वडापरिपेर किया हुआ है मैं आपने जो मसाला मिक्स किया है उसका पूरा टेस्ट में मुंबाइका आएगा आप शोर हो इसके लिए इसके लिए को बाइया का जैसा कि कहना है कि नहोंने मसाला और कई सारी चटनिया यूस करी हुई है और बढ़िया सा गर्म करम खुश्बू आरी मुझे और इन्होंने सर्फ किया है यह ग्रीन चेटनी के साथ में गाइस आप देख पा रहे होंगे इसको देखो क्रीन चेटनी के साथ में इन्होंने सर्फ किया है और हरी मिर्च यह बढ़िया मसाले दार मिर्च के साथ इन्होंने सर्फ किया जो मिर्च लाइक करते हैं वो इसके साथ में खा सक पुरा मुह भर गया है अगर उसके टेस्ट की बात करें तो बहुत ही अमेजिंग टेस्ट आ रहा है उसके साथ में जो नहोंने चटनी रगाई है और जो नाजिल चटनी उसका बहुत है अब बड़ा फ्लेवर आरा है तो यह रिकमन करना जाओंगे इस दिवाली मेले में आप जरूर आए और एक बार यह बड़ा पाउ जरूर टेस्ट करें आप एक शिर्ण इस शिलाए कि अब दाल का तो यह तियार हो गया पांच मिंट भी नहीं लगा मुझे तो लगता है दो तो तो गाइस अब हमारे पास यह बड़िया फिलिंग वाला सेंडवेच आच चुका है जो की प्राइज में आपको बता चुकी हूं कि यह 50 रुपेज में है आपका उनली और अब मैं इसे टेस्ट करने जा रहे हूं देखते हैं इसका टेस्ट कैसा है अग्या है अग्या में मिक्स हो गया अल्रेडी और मैं ऐसे टेस्स करूंगी बहुत ही बढ़ी है गाई अगर आप बेस्ट नाश्टा करना चाहते हैं तो यह चीज़े ट्राइ कर सकता है मूंग की दाल का सैंडविच है जिसमें चटनी का बढ़िया सा मूं में ब्लास्ट हो रहे हैं यही रिक करने बारे में आप इस नंबर पर को अपना बुक करना चाहते हैं नहीं से भी डिटेल जानते हैं यहांके बारे में सब्सक्राइब करते हैं जैसा कि मैंने आप पूरा डिटेल बता दिये कि आप इसे यहां से और भी कर सकते हैं प्लस आप यहां से इवेंट्स के लिए अपने केटरिंग के लिए बुक कर सकते हैं अब कुछी दिर में हमारा जो फ्राइड राइस और मंचुरे ने त्यार होने वाला है सर प्राइजेस जैसे कि मैं देख पार हूं एक बर कैमरा इदर खुमाना चाहूंगे कि यह प्राइज बड़े रिजनेबर प्राइजेस हैं यही चीज मैंटर करती कि क्वालिटी अच्छी होनी चाहिए और आपने रिजनेबल प्राइजन आए होब कि आप पर पास जादा से जादा क्राउड आएगा बिल्कुल हम यहां पर टेस्ट करेंगे और लोगों को रिवेव करेंगी कि यहां पर आकर आपका वो टेस्ट करें एक यहां पर आपकाड़ी यहां अपर आपके जैनेगी तरह कि अंगे पछाइड अवाद सॉल टागए हमारा शही नचाहर चाहिए नचाह हमारा यहां यहां टाइट है जुकी बन रहे है इनका सिक्रेट है उन्होंने अपना जो भी मिक्स किया होगा उसमें और यह आगे मंचुरियन बॉल्स बहुत ही बड़िया बहुत ही बड़िया मज़ेदार लग रहा है देखने में बहुत ही जल्दी मैं इसे ट्राइ करने वाली हूँ मुझे भूग लग रही है तो लो जी गाइज यह हमारी तंदूरी चाय त्यार हो रही है बहुत ही मज़ेदार ओय होय होय ओय बेटे सही है तंदूर में पकी हुई चाय हमारी आपके पास यहां पर दो ऑप्षन है जिसको उन्होंने चाय और लस्टी दोनों प्रोवाइड कर रखे जो चाय लेना चाय तंदूरी वो चाय ट्राइ कर सकता है जिसे लस्टी लेनी हो लस्टी ट्राइ कर सकता है को क House貌ने vibes यह हमारी चाय ही यह वे तंदुरी चाय हमारी तियार हो रही है और मज़ेदार कुश्च भू वाँरी यह मिट्डी की फास लेना और तो यह आता हुआ बढ़िया सा चाय का वाल इस खुश्बू के तो लोग दिमाने है एक यही ऐसी चीज है जिसे कोई डिनाय नहीं कर सकता इस्पेशली चाय लवर्स के लिए है यह और यह आगई चाय कुलर में यह मेरी चाय आ चुकी बढ़िया प्राइस क्या है चाय का थर्टी रुपीस तीस रुपए की यह तंदूरी चाय है और मैं बिसे पहने जा रही हूं बहुत ही बढ़िया चाय है और ठंड में अगर ऐसी तंदूरी वाली चाय मिल जाए न तो मज़ा ही कुछ अलग है ज़रूर रेकमेंट करना चाहूंगी कि सेक्टर थर्टी थ्री नौइडा में दिवाली मेले पे आप ज़रूर एक बार विजिट करिए और यहां के जो भी काउंटर से उन्हें जरूर ट्राय करिए और हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए कि आपको यहां का कौन साइड काउंटर अच्छा लगा और नेक्स वीडियो के लिए हमारे पेज को लाइक करते रहे और फॉलो करते रहे और हमारे यूट्यूब और इंस्टा पर जर